दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे श्रीलंका वर्सेस इंडिया के बीच फर्स्ट टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेला जाएगा पल्लेकेले स्टेडियम श्रीलंका में खेला जाएगा। मेरे भाई अभी श्रीलंका लीग जो चल रहा था वहाँ पर हम लोगों ने देखा था बहुत सारे इस पिच पे भी मुकाबला हुआ था और बहुत सारे मुकाबले श्रीलंका के ज़मीन पे होते हुए हम लोगों ने देखा। वहाँ पर क्या हो रहा था क्या नहीं हो रहा था तमाम चीज़ें हम लोग देखें। कहाँ पर स्पिनर को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रहा था, कहाँ पर फास्ट गेंदबाज को हेल्प मिल रहा था। क्या इंडिया और श्रीलंका के बीच मुकाबले में हाई स्कोरिंग मुकाबला होगा या फिर विकेटे का पतन होगा ज़्यादा से ज़्यादा, सब चीज़ देखेंगे। आप जीएल का टीम बनाओ, एसएल का टीम बनाओ, जो टीम बनाओ, वीडियो देखने के बाद आप धमाकेदार तरीका से बना सकते हो, जैसे कि हमारे तमाम यूजर्स डोमेस्टिक में हल्ला बोल रहे हैं। तो सबसे पहले अगर यदि आप इंडिया के पूरे सीरीज खेलना चाहते हैं या फिर इस मुकाबले को भी खेलना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी एक शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता लगती है मेरे भाई सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करता हूँ। तो आपको ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट पे लिंक होगा। ब्लू कलर में यहाँ पर देख रहे होंगे टेलीग्राम में सौरभ सामाजिक चौरासी सी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पचपन पॉइंट टू के सब्सक्राइबर दिखेगा। यहीं पे आप जुड़ोगे बिल्कुल फ्री में, हर कुछ अपडेट वगैरह सब लेकर जाओगे। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पर 150 प्लस है, हाईएस्ट स्कोर दो भी बना है भाई वाह। लो स्कोर अट्ठासी रनों का अंदर भी सिमटी है, छी छी छी। वेन्यू की बात की जाए टोटल मैच यहाँ पर 22 खेला गया, बैटिंग फर्स्ट ने 12, बैटिंग सेकेंड 8, यानी टॉस जीतकर बल्लेबाजी करो यही ना, नहीं भाई गेंदबाजी ही चलेगा हमें लगता है। स्कोरिंग पैटर्न डेढ़ सौ रन पाँच बार बना है, किसी को कोई दिक्कत। 150 से एक सौ उनसत्तर रन भी पाँच बार बना है, अच्छा चलो सही है। 170 से 190 रन छः बार बना है, एक बार ज़्यादा बना है, और 190 प्लस भी छः बार बना है, यानी कि कुल मिलाकर हाई स्कोरिंग मुकाबला होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका जो है 11 जून 2022 को खेला था, तो इस प्रकार से यहाँ पर खेल हुआ था। पाँच विकेट सेकेंड इनिंग में पेसर्स को और फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को चार विकेट मिल जाता है भाई। श्रीलंका वर्सेस वेस्ट इंडीज 2020 को खेला गया। वेस्ट इंडीज वर्सेस श्रीलंका 2020 को भाई बहुत टाइम पहले खेला गया, अब और तब में अंतर है। हालांकि अभी जो लंका लीग चल रहा है तो उससे हम लोग ज़्यादातर ज्ञान लेने का प्रयास करेंगे। हेड टू हेड रिकॉर्ड में इंडिया आगे है और इस मुकाबले में भी आगे होना चाहिए। हालांकि श्रीलंका अपने घर पे खेलेगा, घर का फायदा उन्हें मिलेगा। 28 मैच टोटल दोनों टीमों के बीच खेला गया। नो टीम यहाँ पर श्रीलंका ने विन किया, जहाँ पर 19 इंडिया ने विन किया। श्रीलंका की बात की जाए तो विन और वेंडेड हो गया एक मुकाबला, उनके बाद लोस लोस विन ऐसे करके आ रहा है। इंडिया भाई विन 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 एक लोस, इंडिया गजब के फॉर्म में। प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देखा जाए, पाथुम निशंका के साथ आएगा कुशल मेंडिस। देखो कुशल मेंडिस बहुत अनुभवी है, लेकिन आपने देखा लंका लीग में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा था, इनका फॉर्म गड़बड़ था। पाथुम निशंका का फॉर्म अच्छा था। अब इसका फर्नांडो अच्छा कर रहे हैं और हर साल अच्छा करता है वो लंका लीग पे, क्या इंटरनेशनल पे भी अच्छा कर पाएगा, बड़ा सवाल। कमिंडो मेंडिस थोड़ा आक्रामक खेलता है, टाइम आने पे पार्ट टाइम गेंदबाजी भी कर लेता है। सेम इसी प्रकार से है इनके कैप्टन साहब चरित्र असलंका का, ये भी पार्ट टाइम गेंदबाजी करता है, फुल टाइम बल्लेबाजी करता है, इनके पास काबिलियत है, बड़े शॉट का काबिलियत है दासुन शनका के पास। हमें लगता है ये भी अच्छा खासा ओवर डालेगा, जिस तरह से लंका लीग में डाल रहा था वैसे अब डालना स्टार्ट किया। स्लोवर का इस्तेमाल करता, अच्छा खासा विकेटें भी ले जाता है। डब्लू हसरंगा बल्लेबाजी भी करता, लेकिन बल्लेबाजी ज़्यादा असरा इनके ऊपर ना रखे, ज़्यादा बढ़िया है। ज़्यादातर ये गेंदबाज है बढ़िया, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी भी करता है। सी विक्रम सिंह जो कि अभी लंका लीग में अच्छा प्रदर्शन के बदौलत इन्हें मौका मिला है, देखते हैं क्या कर पाते हैं। तो एक बढ़िया ऑलराउंडर महेश तीक्षणा, स्पिनर का जादूगर और पावर प्ले में आपको कसी हुई गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। इनको संभाल कर खेले तो सही है, उल्टा पुल्टा खेले भैया विकेट दे दो। दिलशान मधुशंका, महेश पथिराना, पथिराना का काम रहेगा डेथ का और मधुशंका का काम रहेगा पावर प्ले में विकेट लेना। पाथुम निशंका का रिसेंट फॉर्म जीरो सैंतालीस तीन साठ पच्चीस ठीक ठाक है, और इंडिया के खिलाफ भी पच्चीस का एवरेज है इनका, और इस पिच में भी सत्ताईस का एवरेज है। कुशल मेंडिस का इंडिया के खिलाफ सैंतीस का एवरेज है भाई, इस पिच में चौबीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म गड़बड़ हुआ था लेकिन लास्ट में इन्होंने करके भी दिया छियालीस दस उन्नीस छियासी छत्तीस, भाई अच्छा करके आ रहा है। हालांकि शुरुआती लंका लीग जो चल रहा था वहाँ पर ये लगातार फ्लो फ्लो भी जा रहे थे। अब इसका फर्नांडो भाई ये कब से गेंदबाजी करने लगा, छत्तीस प्लस दो विकेट, चौवन नाबाद एक विकेट, गेंदबाजी का चांस ना ही रहेगा लेकिन बल्लेबाज ठीक ठाक है। कमिंडो मेंडिस आक्रामक खेलता है, जीएल पर ट्राई करना, वैसे अब इसका फर्नांडो और कुशल मेंडिस दोनों जीएल पे ही ट्राई करना चाहिए। अब इसका फर्नांडो के ऊपर हम लोग सोचेंगे। चरित्र असलंका इंपॉर्टेंट रहेगा, थोड़ा नीचे आता है इसलिए इनका स्कोरिंग थोड़ा कम देखोगे, छियालीस उन्नीस छः तीन अट्ठाईस, लेकिन टाइम आने पे गेंदबाजी कर जाता। दासुन सनका का बल्लेबाजी आ गया तो बहुत बढ़िया पिक रहेगा। बस इनका मेन दिक्कत है बल्लेबाजी, ये काफ़ी नीचे आते हैं, वैसे पार्ट टाइम गेंदबाजी तो करेगा और बल्लेबाजी में बड़े बड़े शॉट लगाते हैं, मैच को फिनिश करते हैं। डब्लू हसरंगा की बात करें बीस प्लस दो विकेटें, जीरो प्लस दो विकेटें, जीरो प्लस दो विकेटें, पंद्रह प्लस दो विकेटें, भाई विकेटें विकेटें भाई सिर्फ विकेट ही लेते हो क्या, गजब गेंदबाज है भाई। इनको अगर यदि रुक कर खेलने का प्रयास करोगे तो ये हावी हो जाएगा, इस पर अटैक करोगे तो छक्के छक्के भी लगते हैं। शिव विक्रम सिंघे की बात करें छब्बीस प्लस दो विकेट, अठारह प्लस जीरो विकेट, चार प्लस एक विकेट, छप्पन नाबाद प्लस दो विकेट, इसे करके आ रहा है।
महेश तीक्षणा एक विकेट भाई, बाकी फिर एक विकेट जीरो जीरो जीरो, खास फॉर्म में नहीं है। डी मधुशंका की भी देखी जाए तो एक आध विकेट ये निकाल लेता, लेकिन पहले गेंदबाजी में इंपॉर्टेंट रहेगा, डेथ में भी आएगा पथिराना के साथ। महेश पथिराना पहले गेंदबाजी में कैप्टन बीसी का भी तगड़ा ऑप्शन होगा, खासकर श्रीलंका के लिए। सेकंड गेंदबाजी में भी ट्राई कर सकते हो। कुशल मेंडिस को अक्षर पटेल ने एक बार आउट किया है, पाथुम निशंका को भी अक्षर पटेल ने एक बार और ए सिंह ने भी एक एक बार आउट किया है। अब इसका फर्नांडो को हार्दिक पांड्या और वाशिंगटन सुंदर ने एक एक बार आउट किया। ये है प्लेयर मैचअप। यहाँ से कोई बेंच का प्लेयर खेलेगा आप अपने टीम पे ले सकते हो, यहाँ से देखते जाओ। इंडिया का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन भाई शुभमन गिल के साथ आएगा वाई जायसवाल बाएं हाथ का तगड़ा, सूर्य कुमार यादव, क्या केच पकड़ा यादव जी, यादव जी का नाम वर्ल्ड कप में गूंज रहा है, वो केच और इंडिया का वर्ल्ड कप मैच। तो फिर से सूर्य कुमार यादव तहलका मचाएंगे। इनके बाद आएंगे ऋषभ पंत, चोट के बाद अच्छी वापसी। हार्दिक पांड्या, इन्होंने करारा जवाब दिया। रिंकू सिंह फिनिश करेगा, वाशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल, रवि बिश्नोई, भाई इनकी गेंदबाजी देखने में मजा आता है, बिश्नोई की जो गेंदबाजी होती है। अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज, सिराज का फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है। अर्शदीप सिंह आपको अच्छे खासे डेथ में पहले गेंदबाजी में कैप्टन बीसी रवि बिश्नोई ए सिंह के ऊपर जा सकते हो। शुभमन गिल का रिसेंट फॉर्म देखोगे बारह अंठावन नवा छियासठ दो इकतीस जिम्बाब्वे के खिलाफ का भी स्कोर है। वाई जायसवाल बारह तिरानवे नवा छत्तीस चार अड़सठ, दोनों को दोनों इंपॉर्टेंट रहेगा। सूर्य कुमार यादव भैया ये कैसे इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ग्यारह अट्ठाईस तीस बाईस अठारह अच्छे अच्छे शॉट आपको देखने को मिलेंगे। ऋषभ पंत ठीक ठाक लय में है, लेकिन थोड़ा सा इनकी पारी बड़ी नहीं जा पाती है। हार्दिक पांड्या दोनों चीज़ करेगा, कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस होना चाहिए। और क्या किया वर्ल्ड कप में सबने देखा, इनके बारे में क्या बोला जाए। रिंकू सिंह की बल्लेबाजी कब आएगी, कितना गेंद मिलेगा, इसी पे पूरा सीरीज खत्म हो जाता है। बाकी प्लेयर तो काफ़ी बढ़िया है। अक्षर पटेल पावर प्ले से लेकर सब में अच्छा करेंगे, विकेट जल्दी गिरने पीने प्रमोशन भी क्या वर्ल्ड कप के फाइनल में इन्होंने सैंतालीस का योगदान दिया, भाई देख के मज़ा आ गया। वाशिंगटन सुंदर पावर प्ले में ये भी गेंदबाजी कर जाता है ठीक ठाक, ये भी गेंदबाजी, बल्लेबाजी थोड़ा सा इनका गड़बड़ है, उतना खास नहीं कर पाता। रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है। Ravi Bishnoi zero zero zero, उसके बाद दो विकेट चार विकेट, फिर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। सामने अगर यदि डब्लू हसरंगा है तो भाई रवि बिश्नोई भी कम नहीं है। अर्शदीप सिंह का रिसेंट फॉर्म दो विकेट जीरो विकेट तीन विकेट दो विकेट तीन विकेट, क्या करके आ रहे हो भाई, कमाल करके आ रहे हो। मोहम्मद सिराज का फॉर्म बहुत ज़्यादा निराशाजनक है, फिर भी पहले गेंदबाजी इंडिया करे तो ट्राई करने लायक है। सूर्य कुमार यादव को यहाँ से महेश पथिराना ने एक बार आउट किया, दासुन शनका ने एक बार आउट किया। शुभमन गिल को भी सेम महेश तीक्षणा एक बार और पथिराना ने एक बार आउट किया। ऋषभ पंत को भी महेश पथिराना ने आउट किया एक बार, लेकिन नो बॉल पे उन्नीस रन भी बनाए उनके खिलाफ।
संजू सैमसन, शिवम दुबे, संजू सैमसन याद रखना, इनका खतरा डब्लू हसरंगा के गेंद पे ये बहुत ज़्यादा आउट होते हैं, उनकी गेंद इनको खेलना बहुत मुश्किल आता है। यहाँ से कोई बेंच का प्लेयर खेलेगा आप अपने टीम पे ले सकते हो। आशा करते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लिए होंगे, और अभी तक अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो कर देना। अब चलिए कॉम्बिनेशन देखते हैं क्या हमारा टीम बन रहा है ड्रीम इलेवन पे। जी हाँ मेरे भाई कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर दो, चीज़ें को जानकारी लेना इंस्टा पे मैसेज भी कर सकते हो। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में कुशल मेंडिस, ऋषभ पंत, यहाँ से दो ऑप्शन आपको दिखेंगे, दोनों में से किन के साथ जाना चाहिए। तो हमें लगता है ऋषभ पंत का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, कुशल मेंडिस के साथ जाना चाहिए और ये अपने घर पे खेलेगा, ठीक ठाक करना चाहिए। सूर्य कुमार यादव हमारे टीम पे रहेगा, वाई जायसवाल, पाथुम निशंका, शुभमन गिल रहेगा हमारे टीम पे। बाकी अन्य के ऊपर बाद में बात कर, डब्लू हसरंगा, हार्दिक पांड्या, दासुन शनका के ऊपर बाद में बात कर, अक्षर पटेल यहाँ से हो गया। बाकी यहाँ से देखोगे महेश तीक्षणा के ऊपर जा सकते हो, यहाँ से अर्शदीप हमारे टीम पे रहेगा, इनके अलावे रवि बिश्नोई इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। अब यहाँ से देखो अगला प्लेयर क्या होना चाहिए, श्रीलंका पहले गेंदबाजी करे तो महेश पथिराना सौ परसेंट होना चाहिए, और अगर यदि श्रीलंका पहले बल्लेबाजी करे तो भाई मैं महेश तीक्षणा के ऊपर जाऊंगा, सेकेंड इनिंग में स्पिनर को थोड़ा कहीं ना कहीं मदद है। फिलहाल अभी जो मैं बनाया वो सेफ सटीक पिच रिपोर्ट जो आएगा उनके अनुसार हम लोग एडजस्ट करेंगे। देखो कैप्टन वीसी का बढ़िया जो है हार्दिक पांड्या, मैं यहाँ से कैप्टनसी दे रहा हूँ, ठीक ठाक चॉइस है, और वीसी के लिए डब्लू हसरंगा ही होना चाहिए। तो ये हमारा टीम बनकर रेडी होता है। अब कुछ नया कुछ अलग करना चाहते हो तो मेरे भाई देखो क्या कर सकते हो। एक तो पहले गेंदबाजी में अर्शदीप सिंह कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस हो जाएगा, और श्रीलंका पहले गेंदबाजी करेगा तो भाई महेश पथिराना हो जाएगा कैप्टन बीसी का बढ़िया चॉइस। और वैसे स्थिति में सेकेंड इनिंग में रवि बिश्नोई कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस हो जाएगा, और वहाँ पर हसरंगा कैप्टन बीसी का एक स्पिनर है ही। इंडिया पहले गेंदबाजी करे तो वो वाला भी लॉजिक यूज कर सकते हो, इंडिया का सारे गेंदबाज plus opener captain BC Y Jaiswal, Shubman Gill. India पहले बल्लेबाजी में सूर्य कुमार यादव भी कैप्टन, तो कैप्टन बीसी का ऑप्शन बहुत ज़्यादा मुझे जो बेहतर लगा मैंने यहाँ पर अपना दे दिया हूँ। फिलहाल के लिए ये टीम सेव करके रखो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाए कहाँ, अपने Telegram channel domestic playing 11 पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट अच्छा जाए, आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो।